हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Study Home पर। दोस्तों, हम लेकर आए हैं आपके लिए मध्यकालीन भारत का इतिहास हिंदी में, और आज के इस वीडियो में हम सल्तनत काल का दूसरा वंश खिलजी वंश के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, इससे पहले के वीडियो में हम गुलाम वंश को पढ़ चुके हैं। दोस्तों, हमने जाना था कि किस तरह से 1206 ईस्वी से लेकर 1290 ईस्वी तक, यानी लगभग चौरासी साल तक गुलाम वंश का शासन रहता है। और गुलाम वंश के अंतिम वर्षों में जब बारह सौ छियासी ईस्वी में बलबन की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद उसका पोता राजगद्दी पर बैठता है, जो कि एक अयोग्य शासक था। उसको कुछ दिन के बाद लकवा मार जाता है और वो अक्षम हो जाता है। उसके बाद उसका तीन वर्ष का बेटा शमसुद्दीन क्यूमर्स गद्दी पर बिठाया जाता है, जिसका सेनापति जलालुद्दीन खिलजी होता है, एक गैर तुर्क सरदार। एक दिन मौका पाकर वो शमसुद्दीन क्यूमर्स की हत्या कर देता है और 1290 ईस्वी में खुद दिल्ली की राजगद्दी पर बैठ जाता है। इस तरह से 1290 ईस्वी में खिलजी वंश की स्थापना होती है दिल्ली के अंदर, और ये लोग 1320 ईस्वी तक दिल्ली की राजगद्दी पर शासन करते हैं। तो दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं खिलजी वंश की। खिलजी वंश, जिसको खलजी वंश भी कहा जाता है, 1290 ईस्वी से लेकर 1320 ईस्वी तक दिल्ली की मुस्लिम मुस्लिम सल्तनत का दूसरा शासक परिवार था। पहला शासक परिवार, पहला मुस्लिम शासक परिवार कौन था? गुलाम वंश के शासक। इस वंश की स्थापना जलालुद्दीन खिलजी ने की थी, जिसने अपना जीवन एक सैनिक के रूप में प्रारंभ किया था। दोस्तों, जलालुद्दीन खिलजी एक गैर तुर्क सरदार था, जो कि कैकुबाद ने अपना सेनापति बनाया था जिसको, और जब जलालुद्दीन खिल कैकुबाद को लकवा मार जाता है और उसके बाद उसका तीन वर्ष का बेटा शमसुद्दीन क्यूमर्स गद्दी पर बिठाया जाता है, तो एक दिन मौका पाकर जलालुद्दीन खिलजी उसकी हत्या कर देता है और इस तरह से खिलजी वंश की स्थापना जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा दिल्ली के अंदर होती है। हालांकि खिलजी कबीला एक लंबे समय से अफगानिस्तान में बसा हुआ था, लेकिन अपने पूर्ववर्ती गुलाम वंश की तरह यह राजवंश भी मूलतः ये मूल रूप से तुर्किस्तान के ही थे, लेकिन ये काफ़ी लंबे समय से अफगानिस्तान में बसे हुए थे। खिलजी वंश का प्रथम सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी गुलाम वंश के अंतिम कमजोर बादशाह कैकुबाद के पतन के बाद एक कुलीन गुट के सहयोग से गद्दी पर बिठाया गया था।
खिलजी वंश के शासकों की बात करें तो 1290 से लेकर 1320 ईस्वी तक खिलजी वंश ने शासन किया और दिल्ली के खिलजी सुल्तानों में सबसे उल्लेखनीय योगदान अलाउद्दीन खिलजी का है, जिसका शासन था बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह ईस्वी तक, लगभग 20 साल। वो ही सबसे प्रसिद्ध और सबसे योग्य शासक सिद्ध हुआ था। जलालुद्दीन खिलजी का शासनकाल रहा था बारह सौ नब्बे ईस्वी से लेकर बारह सौ छियानवे, कुल छः वर्षों तक। और अला उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी का शासन आता है बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह तक, बीस वर्ष लगभग। और कुछ दिन के लिए शहाबुद्दीन उमर खिलजी को सुल्तान बनाया जाता है। उसके बाद कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, जो कि तेरह सौ सोलह से लेकर तेरह सौ बीस ईस्वी तक शासन करता है। तो दोस्तों, दिल्ली के खिलजी सुल्तान यही चार लोग हैं जो गद्दी पर बैठते हैं। ठीक। इसके अलावा मालवा के खिलजी वंश का शासक था गयासुद्दीन खिलजी, जो कि चौदह सौ उनतालीस से लेकर पंद्रह सौ नौ ईस्वी तक शासन करता है। लेकिन यहाँ पर हम केवल दिल्ली के ही खिलजी सुल्तानों की बात करेंगे। तो सबसे पहले जलालुद्दीन खिलजी। जलालुद्दीन खिलजी जिसका पूरा नाम जलालुद्दीन फिरोज खिलजी था, बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ सॉरी बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ छियानवे ईस्वी तक शासन करता है। दिल्ली वंश खिलजी वंश का संस्थापक था। उसने अपना जीवन एक सैनिक के रूप में शुरू किया था। अपनी योग्यता के बल पर उसने सरे जहानदार शाही, सरे जहानदार या शाही अंगरक्षक का पद प्राप्त किया था और बाद में समाना का सूबेदार बना था। कैकूबाद ने उसे आरिज मुमालिक का पद दिया था और शाइस्ता खां की उपाधि के साथ सिंहासन पर बिठाया था। उसने दिल्ली के बजाय किलोखरी के मध्य में राज्याभिषेक करवाया। सुल्तान बन, बनते समय जलालुद्दीन की उम्र सत्तर वर्ष थी। दिल्ली का वह पहला सुल्तान था जिसकी आंतरिक नीति दूसरों को प्रसन्न करने के सिद्धांत पर थी। उसने हिंदू जनता के प्रति उदार दृष्टिकोण अपनाया था। राज्याभिषेक एवं उपलब्धियाँ। जलालुद्दीन ने अपने राज्याभिषेक के एक वर्ष बाद दिल्ली में प्रवेश किया। उसने अपने पुत्रों को खान खाना, अरकली खान और कद्र खां की उपाधि प्रदान की। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने अपने अल्प शासनकाल में कुछ महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ प्राप्त की। इन उपलब्धियों में उसने अगस्त 1290 में कड़ा मानिकपुर के सूबेदार मलिक छज्जू, जिसने सुल्तान मुगसुद्दीन की उपाधि धारण कर अपने नाम के सिक्के चलवाए और खुतबो खुतबे पढ़वाए थे, उसके विद्रोह को दबाया और इस अवसर पर कड़ा मानिकपुर की सूबेदारी उसने अपने भतीजे अलाउद्दीन खिलजी को दे दी। अलाउद्दीन खिलजी जो था वो जलालुद्दीन खिलजी का भतीजा था और दामाद भी था।
उसका बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में रणथंभौर का अभियान असफल रहा। बारह सौ बानवे ईस्वी में मंडोर और जाहिन के किलों को जीतने में जलालुद्दीन को सफलता मिली थी। दिल्ली के निकटवर्ती क्षेत्रों में उसने ठगों का दमन किया। बारह सौ बानवे ईस्वी में मंगोल आक्रमणकारी हलाकू का पौत्र अब्दुल्ला लगभग डेढ़ लाख सिपाहियों के साथ पंजाब पर आक्रमण कर सुनाम तक पहुँच गया था, परंतु अलाउद्दीन ने मंगोलों को परास्त करने में सफलता प्राप्त की और अंत में दोनों के बीच संधि हुई। मंगोल वापस जाने के लिए तैयार हो गए, परंतु चंगेज खां के नाती उल्गू ने अपने 400 मंगोल समर्थकों के साथ इस्लाम धर्म ग्रहण कर भारत में रहने का निर्णय लिया। बाद में उनके लिए जलालुद्दीन ने उल्गू के साथ अपनी पुत्री का विवाह किया और साथ ही उनके रहने के लिए दिल्ली के समीप मुगरलपुर में मुगरलपुर नाम से एक बस्ती बसाई गई, जिसको बाद में उन्होंने नवीन मुसलमान के नाम से इनको जाना गया। हत्या। जलालुद्दीन खिलजी की हत्या के षड्यंत्र में अलाउद्दीन खिलजी ने अपने भाई अलमास बेग की सहायता ली, जिसे बाद में उलूग खां की उपाधि से विभूषित किया गया। इस प्रकार अलाउद्दीन खिलजी ने उदार चाचा, जो कि उसका सीधा साधा चाचा था, उसकी हत्या कर दिल्ली के तख्त पर 22 अक्टूबर बारह सौ छियानवे को बलबन के लाल महल में अपना राज्याभिषेक करवाया। जलालुद्दीन खिलजी का शासन उदार निरंकुशता पर आधारित था। अपनी उदार नीति के कारण जलालुद्दीन ने कहा था कि मैं एक वृद्ध मुसलमान हूँ और मुसलमान का रक्त बहाना मेरी आदत नहीं है। ऐसा कहना था जलालुद्दीन खिलजी का। अमीर खुसरो और इमामी दोनों ने अलाउद्दीन खिलजी को भाग्यवादी व्यक्ति कहा है। तो दोस्तों, इस तरह से शासन आता है अलाउद्दीन खिलजी का। अलाउद्दीन खिलजी जो कि शासन करता है बारह सौ नब्बे से बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ छब्बीस ईस्वी तक, लगभग बीस साल, सॉरी बारह सौ सोलह ईस्वी तक, बारह सौ छियानवे ईस्वी से लेकर तेरह सौ सोलह ईस्वी तक लगभग बीस साल दिल्ली का सुल्तान बना था। वह खिलजी वंश के संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी का भतीजा और दामाद भी था। सुल्तान बनने के बाद उसे इलाहाबाद के निकट कड़ा की जागीर दी गई थी। अलाउद्दीन खिलजी का बचपन का नाम अली गुरसास्प था, अली गुरसास्प। उसके तख्त पर बैठने के बाद उसे अमीर तुजुक का पद दिया गया। मलिक छज्जू के विद्रोह को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के कारण जलालुद्दीन ने उसे कड़ा मानिकपुर की सूबेदारी सौंप दी थी। भिलसा, चंदेरी और देवगिरी के सफल अभियानों से प्राप्त अपार धन ने उसकी स्थिति और मजबूत कर दी थी।
अलाउद्दीन खिलजी की शासन व्यवस्था की बात करें तो राज्याभिषेक के बाद उत्पन्न कठिनाइयों का सफलतापूर्वक उसने सामना करते हुए अलाउद्दीन ने कठोर शासन व्यवस्था के अंतर्गत अपने राज्य की सीमाओं का विस्तार करना प्रारंभ किया। अपनी प्रारंभिक सफलताओं से प्रोत्साहित होकर अलाउद्दीन ने सिकंदर द्वितीय या फिर सिकंदर सानी की उपाधि ग्रहण की, जिसका उल्लेख उसने अपने सिक्कों पर करवाया। उसने विश्व विजय एवं एक नवीन धर्म को स्थापित करने के अपने विचार को अपने मित्र और दिल्ली के कोतवाल अलाउल मुल्क के समझाने पर त्याग दिया। यद्यपि अलाउद्दीन ने खलीफा की सत्ता को मान्यता प्रदान करते हुए यामीन उल खिलाफत नासिरी अमीर उल मोमिनीन की उपाधि ग्रहण की, किंतु उसने खलीफा से अपने पद की स्वीकृति लेनी आवश्यक नहीं समझी। उलेमा वर्ग उलेमा वर्ग क्या होता है? जो धर्माधिकारी होते हैं। उलेमा वर्ग को भी अपने शासन कार्य में हस्तक्षेप नहीं करने दिया। उसने शासन में इस्लाम धर्म के सिद्धांतों को प्रमुखता न देकर राज्य हित को सर्वोपरि माना। अलाउद्दीन खिलजी के समय निरंकुशता अपने चरम सीमा पर पहुँच गई थी। अलाउद्दीन खिलजी ने शासन में न तो इस्लाम के सिद्धांतों का सहारा लिया और न ही धर्माधिकारियों की सलाह मानी। विद्रोहों का दमन उसने कैसे किया? अलाउद्दीन खिलजी के राज्य में कुछ विद्रोह हुए, जिसमें बारह सौ निन्यानवे में गुजरात के सफल अभियान में प्राप्त धन के बंटवारे को लेकर नबी मुसलमानों द्वारा किए गए विद्रोह का दमन नुसरत खां ने किया। नुसरत खां जो कि उसका एक सेनापति था। दूसरा विद्रोह अलाउद्दीन के भतीजे अकत खां द्वारा किया गया। अपने मंगोल मुसलमानों के सहयोग से उसने अलाउद्दीन पर प्राणघातक हमला किया था, जिसके बदले में उसे पकड़कर मार दिया गया। तीसरा विद्रोह अलाउद्दीन की बहन के लड़के मलिक उमर और मंगू खां ने किया, पर इन दोनों को हराकर उनकी हत्या कर दी गई। चौथा विद्रोह दिल्ली के हाजी मौला द्वारा किया गया, जिसका दमन सरकार हमीदुद्दीन ने किया। इस प्रकार इन सभी विद्रोहों का सफलतापूर्वक दबा दिया गया और अलाउद्दीन ने तुर्क अमीरों द्वारा किए जाने वाले विद्रोहों के कारण, कारणों का अध्ययन कर उन कारणों को समाप्त करने के लिए चार अध्यादेश जारी किए। ये अध्यादेश क्या थे? प्रथम अध्यादेश था, इसके अंतर्गत अलाउद्दीन ने दान, उपहार एवं पेंशन के रूप में अमीरों को दी गई भूमि को जब्त कर उस पर अधिकाधिक कर लगा दिया गया, जिससे उनके पास धन का अभाव हो गया। द्वितीय अध्यादेश के अंतर्गत अलाउद्दीन ने गुप्तचर विभाग को संगठित कर बरीद, जो कि गुप्तचर अधिकारी और मुनहिन गुप्तचर की नियुक्ति की।
मुनहिन होते थे गुप्तचर और बरीद होता था गुप्तचर अधिकारी। तृतीय अध्यादेश के अंतर्गत अलाउद्दीन खिलजी ने मद्य निषेध मतलब मदिरापान, भाँग खाने और जुआ खेलने आदि पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया। चौथे अध्यादेश के अंतर्गत अलाउद्दीन ने अमीरों के आपस में मेलजोल, सार्वजनिक समारोहों और वैवाहिक संबंधों पर प्रतिबंध लगा दिया गया। सुल्तान द्वारा लगाए गए ये चारों अध्यादेश पूर्णतः सफल रहे और अलाउद्दीन ने खेतों, मुकदमों आदि हिंदू लगान अधिकारियों के विशेषाधिकारों को समाप्त कर दिया। साम्राज्य विस्तार की नीति। अलाउद्दीन खिलजी साम्राज्यवादी प्रकृति का, प्रवृत्ति का नीति व्यक्ति था। उसने उत्तर भारत के राज्यों को जीतकर उन पर प्रत्यक्ष रूप से शासन किया। दक्षिण भारत के राज्यों को अलाउद्दीन ने अपने अधीन कर उनसे कर वसूला, वार्षिक कर वसूला। सबसे पहले आता है साम्राज्य विस्तार में गुजरात विजय। बारह सौ अठानवे में अलाउद्दीन ने उलूग खां एवं नुसरत खां को गुजरात विजय के लिए भेजा। अहमदाबाद के निकट बघेल राजा कर्ण, जिसको राजकर्ण भी कहा जाता है, और अलाउद्दीन की सेना में संघर्ष हुआ। राजा कर्ण ने पराजित होकर अपनी पुत्री देवल देवी के साथ भागकर देवगिरी के शासक रामचंद्र देव के यहाँ शरण ली थी। अलाउद्दीन खिलजी कर्ण की संपत्ति और उसकी पत्नी कमला देवी को साथ लेकर दिल्ली वापस लौट गया। कालांतर में अलाउद्दीन खिलजी ने कमला देवी से विवाह कर उसे अपनी सबसे प्रिय रानी बनाया और यहीं पर नुसरत खां ने हिंदू हिजड़े मलिक काफूर को एक हज़ार दीनार में खरीदा था। युद्ध में विजय के पश्चात सैनिकों ने सूरत, सोमनाथ और कैम्बे पर आक्रमण किया। अलाउद्दीन खिलजी की सेना के कुछ घोड़े चुराने के कारण अलाउद्दीन खिलजी ने जैसलमेर के शासक दूदा और उसके सहयोगी तिलक सिंह को बारह सौ निन्यानवे में पराजित किया और जैसलमेर की विजय की। आगे आता है रणथंभौर विजय। रणथंभौर का शासक हम्मीरदेव अपनी योग्यता और साहस के लिए प्रसिद्ध था। अलाउद्दीन के लिए रणथंभौर को जीतना इसलिए भी आवश्यक था क्योंकि हम्मीरदेव ने विद्रोही मंगोल नेता मोहम्मद शाह एवं केहब को अपने यहाँ शरण दे रखी थी, इसलिए यहाँ भी इसलिए भी अलाउद्दीन रणथंभौर को जीतना चाहता था। और अतः जुलाई 1301 में अलाउद्दीन ने रणथंभौर के किले को अपने कब्जे में कर लिया और हम्मीर देव वीरगति को प्राप्त हो जाता है। अलाउद्दीन ने रणमल और उसके साथियों का वध करवा दिया जो हम्मीर देव से विश्वासघात करके उससे आ मिले थे। तारीख अलाई एवं हम्मीर महाकाव्य में हम्मीर देव उसके परिवार के लोगों का जौहर द्वारा मृत्यु प्राप्त होने का वर्णन है। रणथंभौर युद्ध के दौरान ही नुसरत खां की मृत्यु हुई थी।
चित्तौड़ आक्रमण और मेवाड़ विजय। मेवाड़ का शासक राणा रतन सिंह था, जिसकी राजधानी चित्तौड़ थी। चित्तौड़ का किला सामरिक दृष्टिकोण से बहुत सुरक्षित स्थान पर बना हुआ था, इसलिए यह किला अलाउद्दीन की निगाह में चढ़ा हुआ था। कुछ इतिहासकारों ने अमीर खुसरो के रानी सैबा और सुलेमान के प्रेम प्रसंग के उल्लेख के आधार पर और पद्मावत की कथा के आधार पर चित्तौड़ के चित्तौड़ पर अलाउद्दीन के आक्रमण का कारण रानी पद्म रानी पद्मिनी के अनुपम सौंदर्य के प्रति उसके आकर्षण को ठहराया है। अंततः 28 जनवरी 1303 ईस्वी को सुल्तान चित्तौड़ के किले पर अधिकार करने में सफल हो जाता है। राणा रतन सिंह युद्ध में शहीद हो जाते हैं और उनकी पत्नी रानी पद्मिनी ने अन्य स्त्रियों के साथ जौहर कर लेती हैं और किले पर अधिकार के बाद सुल्तान ने लगभग तीन हज सॉरी तीस हज़ार राजपूत वीरों का कत्ल करवा दिया था। उसने चित्तौड़ का नाम खिज्र खां के नाम पर खिजराबाद रखा और खिज्र खां को सौंपकर दिल्ली वापस चला गया। चित्तौड़ को पुनः स्वतंत्र कराने का प्रयत्न राजपूतों द्वारा जारी था, इसलिए इसी बीच अलाउद्दीन ने खिज्र खां को वापस दिल्ली बुलाकर चित्तौड़ दुर्ग की ज़िम्मेदारी राजपूत सरदार मालदेव को सौंप दी। अलाउद्दीन की मृत्यु के पश्चात गुहिलित राजवंशों ने हमीर के हमीर देव ने मालदेव पर आक्रमण कर 1321 ईस्वी में चित्तौड़ समेत पूरे मेवाड़ को आज़ाद करवा दिया। इस तरह अलाउद्दीन की मृत्यु के बाद चित्तौड़ एक बार पुनः स्वतंत्र हो जाता है। मालवा विजय। मालवा पर शासन करने वाला महलक देव और उसका सेनापति हरनंद, जिसको कोका प्रधान भी कहा जाता है, बहादुर योद्धा थे। 1305 ईस्वी में अलाउद्दीन ने मुल्तान के सूबेदार आइन उल मुल्क के नेतृत्व में एक सेना को मालवा पर अधिकार करने के लिए भेजा। दोनों पक्षों के बीच में संघर्ष होता है और जिसमें महलक देव और उसका सेनापति हरनंद मारा जाता है। नवंबर 1305 ईस्वी में किले पर अधिकार के साथ ही उज्जैन, धारानगरी, चंदेरी आदि को जीतकर मालवा समेत दिल्ली सल्तनत में मिला लिया जाता है। 1308 ईस्वी में अलाउद्दीन ने सिवाना पर अधिकार करने के लिए आक्रमण किया। वहाँ के परमार राजपूत शासक शीतल देव ने कड़ा संघर्ष किया, परंतु अंततः वह मारा गया। कमालुद्दीन गुर्ग को वहाँ के वहाँ का शासक नियुक्त कर दिया जाता है। जालौर जालौर के शासक कान्हड़ देव ने 1304 ईस्वी में अलाउद्दीन की अधीनता को स्वीकार कर लिया था, पर धीरे धीरे उसने अपने को पुनः स्वतंत्र कर लिया। 1305 ईस्वी में कमालुद्दीन गर्ग ने गुर्ग ने नेतृत्व कमालुद्दीन गुर्ग के नेतृत्व में सुल्तान की सेना ने कान्हड़ देव को युद्ध में पराजित कर उसकी हत्या कर दी। इस प्रकार जालौर पर अधिकार के साथ ही अलाउद्दीन की राजस्थान विजय का कठिन कार्य पूरा हुआ।
तेरह सौ ग्यारह ईस्वी तक उत्तर भारत में सिर्फ नेपाल, कश्मीर और असम ही ऐसे भाग बचे थे जिन पर अलाउद्दीन का अधिकार नहीं कर सका था। उत्तर भारत की विजय के बाद अलाउद्दीन ने दक्षिण भारत की ओर अपना रुख किया। अलाउद्दीन की दक्षिण विजय। अलाउद्दीन खिलजी के समकालीन दक्षिण भारत में सिर्फ तीन महत्वपूर्ण शक्तियां थीं। ये कौन-कौन थे? देवगिरी के यादव, दक्षिण पूर्व तेलंगाना के काकतीय और द्वार समुद्र के होयसल। अलाउद्दीन द्वारा दक्षिण भारत के राज्यों को जीतने के उद्देश्य के पीछे धन की चाह और विजय की लालसा थी। वह इन राज्यों को अपने अधीन कर वार्षिक कर वसूल करना चाहता था। दक्षिण भारत की विजय का मुख्य श्रेय मलिक काफूर को जाता है। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में दक्षिण में सर्वप्रथम तेरह सौ तीन ईस्वी में तेलंगाना पर आक्रमण हुआ और तेलंगाना के शासक प्रताप रुद्रदेव द्वितीय ने अपनी एक सोने की मूर्ति बनवाकर और उसके गले में सोने की जंजीर डालकर आत्मसमर्पण हेतु मलिक काफूर के पास भेजा था। इसी अवसर पर प्रताप रुद्रदेव ने मलिक काफूर को संसार प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा भी दिया था। देवगिरी शासक बनने के बाद अलाउद्दीन द्वारा बारह सौ छियानवे ईस्वी में देवगिरी के विरुद्ध किए गए अभियान की सफलता पर वहां के शासक रामचंद्र देव ने प्रतिवर्ष एलिचपुर की आय भेजने का वायदा किया था, पर रामचंद्र देव के पुत्र शकरदेव, जिसको सहनदेव के भी कहा जाता है, के हस्तक्षेप से वार्षिक कर का भुगतान रोक दिया जाता है। अतः नायब जो होता है मालिक काफूर, उसके नेतृत्व में एक सेना देवगिरी पर धावा बोलने के लिए भेजी जाती है। रास्ते में राजा कर्ण को युद्ध में परास्त कर काफूर ने उसकी पुत्री देवल देवी, जो कमला देवी और कर्ण की पुत्री थी, को दिल्ली भेज दिया, जहां पर उसका विवाह खिज्र खां से करा दिया जाता है। और रास्ते भर लूटपाट करता हुआ काफूर देवगिरी पहुंचता है और पहुंचते ही उसने देवगिरी पर आक्रमण कर दिया और भयानक लूटपाट के बाद रामचंद्र देव ने आत्मसमर्पण कर दिया। काफूर अपार धन संपत्ति, ढेर सारे हाथी और राजा रामचंद्र देव के साथ वापस दिल्ली लौटता है। रामचंद्र के सुल्तान के समक्ष प्रस्तुत होने पर सुल्तान ने उसके साथ उदारता का व्यवहार करते हुए राय रायान की उपाधि प्रदान की। उसे सुल्तान ने गुजरात की नवसारी जागीर और एक लाख स्वर्ण टके देकर वापस भेज दिया। कालांतर में राजा रामचंद्र देव अलाउद्दीन का मित्र बन गया। जब मलिक काफूर द्वार समुद्र विजय के लिए जा रहा था तो रामचंद्र देव ने उसकी भरपूर सहायता की थी।
तेलंगाना तेलंगाना में काकतीय वंश के राजा राज्य करते थे। तत्कालीन तेलंगाना का शासक प्रताप रुद्रदेव था, जिसकी राजधानी वारंगल थी। नवंबर 1309 ईस्वी में मलिक काफूर तेलंगाना के लिए रवाना होता है। रास्ते में रामचंद्र देव ने काफूर काफूर की सहायता की। काफूर ने हीरों की खानों के लिए के जिले असीरगढ़, इसको मेहरागढ़ के मार्ग से तेलंगाना में प्रवेश किया। 1310 ईस्वी में काफूर अपनी सेना के साथ वारंगल पहुंचा। प्रताप रुद्रदेव ने अपनी सोने की मूर्ति बनवाकर गले में एक सोने की जंजीर डालकर आत्मसमर्पण स्वरूप काफूर के पास भेजा। साथ ही सौ हाथी, सात सौ घोड़े, अपार धनराशि और वार्षिक कर देने के वायदे के साथ अलाउद्दीन खिलजी की अधीनता स्वीकार कर ली। होयसल होयसल का शासक वीर बल्लाल तृतीय था। वीर बल्लाल तृतीय, इसकी राजधानी द्वार समुद्र थी। तेरह सौ दस ईस्वी में मलिक काफूर ने होयसल के लिए प्रस्थान किया। इस प्रकार तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में साधारण युद्ध के पश्चात बल्लाल देव ने आत्मसमर्पण कर अलाउद्दीन की अधीनता स्वीकार कर ली। उसने मावर के अभियान में काफूर की सहायता भी की। सुल्तान अलाउद्दीन ने बल्लाल देव को खिलअत, एक मुकुट, छत्र और दस लाख टके की थैली भेंट की थी। पांड्य पांड्य को मावर यानी कि मालाबार के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ के शासक सुंदर पांड्य और वीर पांड्य थे। दोनों में हुए सत्ता संघर्ष में सुंदर पांड्य पराजित हुआ था। सुंदर पांड्य द्वारा सहायता मांगने पर काफूर ने 1311 ईस्वी में पांड्य के पांड्यों के महत्वपूर्ण केंद्र वीर थूल पर आक्रमण कर दिया, पर वीर पांड्य हाथ नहीं आया। काफूर ने बरमतपति में स्थित लिंग महादेव की सोने के मंदिर में खूब लूटपाट की। इसके अतिरिक्त ढेर सारे मंदिर उसके द्वारा लूटे और तोड़े गए। अमीर खुसरो के अनुसार काफूर ने रामेश्वरम तक आक्रमण किया। वहाँ के मंदिर, वहाँ के हिंदू मंदिर को तोड़कर एक मस्जिद बनवाई। तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में काफूर विपुल धन संपत्ति के साथ दिल्ली लौटा, परंतु उसने उसे वीर पांडे को पकड़ने में सफलता प्राप्त नहीं हुई। संभवतः धन के दृष्टिकोण से यह काफूर का सर्वाधिक सफल अभियान था, जिसमें अपार धन संपत्ति उसे हासिल हुई थी। अब आता है मंगोलों का आक्रमण। अलाउद्दीन के समय में हुए मंगोलों के आक्रमण का उद्देश्य भारत विजय और प्रतिशोध की भावना था। बारह सौ सतानवे अठानवे में मंगोल सेना ने अपने नेता कादर के नेतृत्व में पंजाब और लाहौर पर आक्रमण किया था। जालंधर के निकट इन आक्रमणकारियों को सुल्तान की सेना ने पराजित कर दिया था। इस सेना का नेतृत्व जफर खां और उलूग खां ने किया। मंगोलों का दूसरा आक्रमण सल्दी के नेतृत्व में बारह सौ अठानवे ईस्वी में सहबान पर हुआ। जफूर खां ने सॉरी जफर खां ने इस आक्रमण को सफलतापूर्वक असफल कर दिया। बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में कतलुक ख्वाजा के नेतृत्व में मंगोल सेना के आक्रमण को जफर खां ने असफल कर दिया। इसी युद्ध के दौरान जफर खां मारा गया क्योंकि अलाउद्दीन और उलूग खां वाली सेना से कोई सहायता नहीं मिली। तेरह सौ तीन ईस्वी में मंगोल सेना का चौथा आक्रमण तारगी के नेतृत्व में हुआ। लगभग दो माह तक सीरी के किले को घेरे रहने के बाद भी उसे सफलता न मिलने पर दिल्ली के समीप के क्षेत्रों में लूटपाट कर तागी वापस चला गया। तेरह सौ पाँच ईस्वी में अली बेग, दारताक और तारगी के नेतृत्व में मंगोलों ने अमरोहा पर आक्रमण किया, परंतु मलिक काफूर एवं गाजी मलिक ने मंगोलों को बुरी तरह पराजित किया। तेरह सौ छह ईस्वी में मंगोल सेना का नेतृत्व करने वाला इकबाल मंद गाजी मलिक यानी गयासुद्दीन तुगलक द्वारा रावी के रावी नदी के किनारे परास्त किया गया। गाजी मलिक तुगलक को अलाउद्दीन ने अपना सीमा रक्षक नियुक्त किया। इस प्रकार अलाउद्दीन ने अपनी शासनकाल में मंगोलों के सबसे अधिक एवं सबसे भयानक आक्रमण को सामना करते हुए सफलता प्राप्त की। मंगोल आक्रमण से सुरक्षा के लिए उसने तेरह सौ चार ईस्वी में सीरी को अपनी राजधानी बनाया और किलेबंदी की। प्रशासनिक सुधार उसने क्या क्या किए थे? अपने पूर्वकालीन सुल्तानों की तरह अलाउद्दीन के पास भी कार्यपालिका, व्यवस्थापालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका की सर्वोच्च शक्तियां विद्यमान थीं। वह अपने को धरती पर ईश्वर का नायक या खलीफा होने का दावा करता था तथा उसने अपने को हमेशा उलेमा के आदेशों से अलग रखा। वो धर्माधिकारियों का आदेशों का पालन नहीं करता था। वह प्रशासन के केंद्रीकरण पर विश्वास रखता था, यानी कि संपूर्ण सत्ता सुल्तान के हाथों में हो। उसने प्रांतों के सूबेदार तथा अन्य अधिकारियों को अपने पूर्ण नियंत्रण में रखा। उसके मंत्रीगण क्या क्या होते थे? बर्नी के अनुसार एक बुद्धिमान वजीर के बिना राजत्व व्यर्थ है तथा सुल्तान के लिए एक बुद्धिमान वजीर से बढ़कर अभियान और यश का दूसरा स्रोत नहीं है और हो भी नहीं सकता। मंत्रीगण अलाउद्दीन को सिर्फ सलाह देते और राज्य के दैनिक कार्य को संभालते थे। अलाउद्दीन के समय में पांच महत्वपूर्ण मंत्री थे जो प्रशासन के कार्यों को देखते थे।
ये मंत्री और उनसे संबंधित विभाग इस तरह से हैं। नंबर एक होता था दीवान वजारत। दीवान वजारत मुख्यमंत्री को वजीर कहा जाता था। यह सर्वाधिक शक्तिशाली मंत्री होता था। अलाउद्दीन के समय में वजीर का महत्वपूर्ण विभाग होता था। वित्त के अतिरिक्त उसे सैनिक अभियान के समय शाही सेनाओं के नेतृत्व भी करना पड़ता था। अलाउद्दीन ने वजीर पद अपने सैनिक अधिकारियों को सौंपा। अलाउद्दीन के शासनकाल में ख्वाजा खातिर, ताजुद्दीन, काफूर, नुसरत खां आदि वजीर के पद पर कार्य कर चुके थे। दूसरा दीवान आरिज या दीवान अर्ज, या इसको आरिज मुमालिक, युद्ध मंत्री और सैन्य मंत्री होता था। यह वजीर के बाद दूसरा महत्वपूर्ण मंत्री होता था। इसका मुख्य कार्य सैनिकों की भर्ती करना, उन्हें वेतन बांटना, सेना की दक्षता और साज सज्जा की देखभाल करना, युद्ध के समय सेनापति के साथ युद्ध क्षेत्र में जाना आदि था। अलाउद्दीन के शासन में मलिक नसीरुद्दीन मुल्क सिराजुद्दीन आरिज मुमालिक के पद पर था। उसका उपाधिकारी ख्वाजा हाजी नायब आरिज था। अलाउद्दीन अपने सैनिकों के साथ सहरता की नीति अपनाता था। तीसरा अधिकारी होता था, तीसरा मंत्री होता था दीवान इंसा। यह राज्य का तीसरा महत्वपूर्ण मंत्रालय होता था, जिसका प्रधान दबीर खास था। उसका महत्वपूर्ण कार्य शाही उद्घोषणाओं और पत्रों का प्रारूप तैयार करना और प्राप्त प्रतियों और स्थानीय अधिकारियों से पत्र व्यवहार करना होता था। इसके सहायक सचिव को दबीर कहा जाता था। दबीर के प्रमुख को दबीर मुमलिकात या दबीर खास कहा जाता था। चौथा होता था दीवान रसालत। यह राज्य का चौथा मंत्री होता था। इसका संबंध मुख्यतः विदेश विभाग एवं कूटनीति पत्र व्यवहार से होता था। यह पड़ोसी राज्यों को भेजे जाने वाले पत्रों का प्रारूप तैयार करता था और साथ ही विदेशों से आए राजदूतों से नज़दीक का संपर्क बनाए रखता था। कुछ इतिहासकारों के अनुसार यह धर्म से संबंधित विभाग था। पांचवा होता था दीवान रियासत। आर्थिक मामलों से संबंधित इस नए विभाग की स्थापना अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। दीवान रियासत भी व्यापारी विभाग, व्यापारी वर्ग पर नियंत्रण रखता था। अलाउद्दीन द्वारा स्थापित दो नए विभाग थे, दीवान मस्तकराज और दीवान रियासत। अलाउद्दीन ने बाजार व्यवस्था के कुशल संचालन हेतु कुछ नए पदों को भी सृजित किया था। इनमें एक था सहने सहने मंडी, जो कि बाजार का दरोगा होता था, और दूसरा मोहतसिब, जो कि जनसाधारण के आचरण का रक्षक और मापतोल का निरीक्षक अधिकारी होता था। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य अधिकारी सचिव होते थे। राजमहल के कार्यों की देखरेख करने वाला मुख्य अधिकारी वकील दर होता था। सुल्तान के अंगरक्षकों के मुखिया को सर्जनदार कहा जाता था। इसके अतिरिक्त राजमहल के कुछ अन्य अधिकारी अमीर आखूर, सहनाए पील, अमीर शिकार, शराबदार, मुहरदार आदि होते थे। अगर इसके न्याय प्रशासन की बात करें तो न्याय का उच्च स्रोत और उच्चतम अदालत सुल्तान स्वयं होता था। सुल्तान के बाद सदर जहाँ या काजी उल कुजात होता था, जिसके नीचे नायब काजी या अदल कार्य करता था, जिनकी सहायता मुफ्ती करते थे। अमीर दाद नामक का नाम का अधिकारी दरबार में ऐसे प्रभावशाली व्यक्ति को प्रस्तुत करता था जिस पर काजियों का नियंत्रण नहीं होता था। पुलिस और गुप्तचर विभाग की बात करें तो अलाउद्दीन ने अपने शासनकाल में पुलिस और गुप्तचर विभाग को प्रभावशाली ढंग से प्रस्तुत किया था। कोतवाल पुलिस विभाग का प्रमुख अधिकारी होता था। पुलिस विभाग को और अधिक सुधारने के लिए अलाउद्दीन ने एक नए पद दीवान रियासत का गठन किया, जो व्यापारी वर्ग पर नियंत्रण रखता था। सेना व दंड अधिकारी भी पुलिस विभाग से संबंधित अधिकारी थे। महतसिब या मोहतसिब सेंसर अधिकारी होता था, जो जन सामान्य के आचार की रक्षा एवं देखभाल करता था। अलाउद्दीन द्वारा स्थापित गुप्तचर विभाग के प्रमुख अधिकारी बदीरे मुमालिक होता था, बरीद मुमालिक। उसके नियंत्रण में उनके वरीद जो संदेशवाहक संदेशवाहक होते थे वो कार्य करते थे। वरीद के अतिरिक्त अन्य सूचनादाताओं को मुनही या मुनहिन कहा जाता था। मुनही लोगों के घरों में प्रवेश करके गौण अपराधों को रोकते थे। मुख्यतः इन्हीं अधिकारियों को अलाउद्दीन के बाजार नियंत्रण की सफलता का श्रेय दिया जाता है। डाक पद्धति। अलाउद्दीन द्वारा स्थापित डाक चौकियों पर कुशल घुड़सवारों और लिपिकों को नियुक्त किया जाता था, जो राज्य भर में समाचार पहुंचाते थे। विद्रोहों और युद्ध अभियानों के बारे में सूचना शीघ्रता से मिल जाती थी। सैनिक प्रतिबंध प्रबंध। अलाउद्दीन का सैन्य सैन्य प्रबंध भी उच्च कोटि का था। अलाउद्दीन खिलजी ने आंतरिक विद्रोहों को दबाने, बाहरी आक्रमणों का सफलतापूर्वक सामना करने और साम्राज्य विस्तार हेतु एक विशाल, सुदृढ़ और स्थायी सेना का गठन किया था। उसने घोड़ों को दागने और सैनिकों का हुलिया लिखने के विषय में नवीनतम नियम बनाए थे। स्थायी सेना को गठित करने वाला अलाउद्दीन पहला सुल्तान था। उसने सेना का केंद्रीकरण किया और साथ ही सैनिकों की सीधी भर्ती और नगद वेतन की प्रथा को प्रारंभ किया था। अमीर खुसरो के वर्णन के अनुसार <clears throat> तुमन तुमन क्या होता था? दस हज़ार सैनिकों की टुकड़ी को कहा जाता था। अलाउद्दीन की सेना में घुड़सवार, पैदल सैनिक और हाथी सैनिक होते थे। इनमें घुड़सवार सैनिक सबसे अधिक महत्वपूर्ण थे। दीवान आरिज प्रत्येक सैनिक की नामावली और हुलिया रखता था। फरिश्ता के अनुसार अलाउद्दीन के पास लगभग चार लाख पचहत्तर हज़ार सुसज्जित और वर्दीधारी सैनिक थे। भली भांति जांच परख कर भर्ती किए जाने वाले सैनिक को मुर्तरब मुरारतव कहा जाता था। एक अस्पा एक अस्पा किसको कहा जाता? एक घोड़े वाले सैनिक को को प्रति वर्ष दो सौ चौंतीस टका वेतन मिलता था तथा दो अस्पा को प्रतिवर्ष तीन सौ अठहत्तर टका वेतन के रूप में मिलता था। आर्थिक सुधारों की बात करें तो अलाउद्दीन को आर्थिक सुधारों की आवश्यकता इसलिए महसूस हुई क्योंकि उसने अपने साम्राज्य विस्तार की महत्वाकांक्षा की पूर्ति के लिए एक निरंतर हो रहे मंगोल आक्रमणों के कारण एक विशाल सेना की आवश्यकता थी। फरिश्ता के अनुसार सुल्तान के पास लगभग पचास हज़ार दास थे, जिन पर अत्यधिक खर्च होता था। इन तमाम खर्चों को दृष्टि में रखते हुए अलाउद्दीन ने एक नई आर्थिक नीति को निर्माण किया और अलाउद्दीन के आर्थिक सुधारों से में सैनिक सेना की भूमिका महत्वपूर्ण थी। अलाउद्दीन खिलजी की आर्थिक नीति के विषय में हमें व्यापक जानकारी जियाउद्दीन बर्नी की कृति तारीख फिरोज शाही से मिलती है। अलाउद्दीन ने एक अधिनियम द्वारा दैनिक उपयोग की वस्तुओं का मूल्य निश्चित कर दिया था। कुछ महत्वपूर्ण अनाजों का मूल्य इस प्रकार था: गेहूं साढ़े सात जीतल प्रति मन थे, चावलों का रेट होता था पाँच जीतल प्रति मन, जौ होते थे चार जीतल प्रति मन, उड़द पाँच जीतल प्रति मन, मक्खन या घी एक जीतल प्रति ढाई किलो। उसने खाद्यान्नों की बिक्री हेतु सहनाए मंडी नामक बाजार की स्थापना की थी। प्राकृतिक विपदा से बचने के लिए अलाउद्दीन ने शासकीय अन्न भंडारों की व्यवस्था की थी। अपनी शासन व्यवस्था के अंतर्गत अनाज को पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध कराने के लिए सुल्तान ने दोआब क्षेत्र से लगान अनाज के रूप में वसूल किया, पर पूर्वी राजस्थान के झाइन क्षेत्र से आधी मालगुजारी अनाज में और आधी नगद के रूप में वसूली जाती थी। अकाल या बाढ़ के समय अलाउद्दीन प्रत्येक घर को प्रति आधा मन अनाज देता था। राशनिंग व्यवस्था अलाउद्दीन की नवीन सोच थी। मलिक कबूल को अलाउद्दीन ने खाद्यान्न या अन्न बाजार का सहनाई मंडी नियुक्त किया था। सराय अदल ऐसा बाजार होता था जहां पर वस्त्र, शक्कर, जड़ी बूटी, मेवा, दीपक जलाने का तेल और अन्य निर्मित वस्तुएं बिकने के लिए आती थीं। सराय अदल विशेष रूप से सरकारी धन से सहायता प्राप्त बाजार था। सराय अदल का निर्माण बदायूं के समीप एक बड़े मैदान में किया गया था। इस बाजार में एक टके से लेकर दस हजार टके मूल्य की वस्तु बिकने के लिए आती थी। दिल्ली में आकर व्यापार करने वाले प्रत्येक व्यापारी को दीवान रियासत में अपना नाम लिखवाना पड़ता था। अलाउद्दीन के बाजार नियंत्रण की पूरी व्यवस्था को संचालन दीवान रियासत नाम का अधिकारी करता था।
उसके नीचे काम करने वाले कर्मचारी वस्तुओं को क्रय, विक्रय और व्यवस्था का निरीक्षण करते थे। प्रत्येक बाजार का अधीक्षक, जिसे सहनाई मंडी कहा जाता था, बाजार का उच्च अधिकारी होता था। उसके अधीन बरीद होते थे जो बाजार के अंदर घूमकर बाजार का निरीक्षण करते थे। बरीद के नीचे मोहनियान या गुप्तचर कार्य करते थे। अधिकारियों का क्रम इस प्रकार था: दीवान रियासत, सहनाई मंडी, बरीद और मोहनियान। अलाउद्दीन ने मलिक याकूब को दीवान रियासत नियुक्त किया था। राजस्व सुधारों के अंतर्गत अलाउद्दीन ने सर्वप्रथम मिल्क, इनाम और वक्फ के अंतर्गत दी गई भूमि को वापस लेकर उन्हें खालसा भूमि में बदल दिया और साथ ही मुकदमों, खूतों और बलाहारों के विशेष अधिकारों को वापस ले लिया था। कर व्यवस्था के सुचारू संचालन के लिए दीवान मुस्तखराज विभाग की स्थापना की। अलाउद्दीन की राजस्व नीति की सफलता, कर निर्धारण और कर वसूली का श्रेय उसके नायब वजीर सिर्फ कायनी को जाता है। सर्फ कायनी। अलाउद्दीन ने पैदावार का 50 प्रतिशत भूमि कर, जिसको खराज बोला जाता था, के रूप में लेना निश्चित किया था। अलाउद्दीन प्रथम सुल्तान था जिसने भूमि की पैमाइश कराकर मसाहत यानी उसकी वास्तविक आय पर लगान लेना निश्चित किया था और अलाउद्दीन ने भूमि के एक विस्वा को एक इकाई माना। उसके टाइम में दो चर होते थे, एक चराई कर जो दुधारू पशुओं पर लगाया जाता था, दूसरा चरी कर जो घरों और झोंपड़ियों पर लगाया जाता था। करही नाम के कर का भी उल्लेख मिलता है। जजिया कर गैर मुस्लिमों से लिया जाता था। खुम्स कर चार बटे पाँच भाग राज्य के हिस्से में और एक बटे पाँच भाग सैनिकों को मिलता था। जकात केवल मुसलमानों से लिया जाने वाला एक धार्मिक कर था जो संपत्ति का चालीसवां हिस्सा होता था। दीवान मुस्तखराज को राजस्व एकत्रित करने वाले अधिकारियों के बकाया राशि की जांच करने और वसूलने का कार्य सौंपा गया था। दोस्तों, उसकी मृत्यु और निर्माण कार्यों के बारे में बात करें तो जलोदर रोग से ग्रसित अलाउद्दीन खिलजी ने अपना अंतिम समय अत्यंत कठिनाइयों में व्यतीत किया और 5 जनवरी 1316 ईस्वी को मृत्यु को प्राप्त हो गया। अलाउद्दीन के दरबार में अमीर खुसरो और हसन निजामी जैसे उच्च कोटि के विद्वान को संरक्षण प्राप्त था। स्थापत्य कला के क्षेत्र में अलाउद्दीन खिलजी ने वृत्ताकार अलाई दरवाज़ा अलाई दरवाज़ा या जिसको कुश के शिकार का भी कहा जाता है, उसका निर्माण करवाया। उसके द्वारा बनाया गया अलाई दरवाज़ा प्रारंभिक तुर्की कला का एक श्रेष्ठ नमूना माना जाता है। इसके बाद आता है शिहाबुद्दीन उमर खिलजी। शिहाबुद्दीन उमर खिलजी अलाउद्दीन खिलजी का पुत्र था। मलिक काफूर के कहने पर अलाउद्दीन ने अपने पुत्र खिज्र खां को उत्तराधिकारी न बनाकर उसके पाँच छः वर्षीय पुत्र शिहाबुद्दीन उमर को उत्तराधिकारी नियुक्त किया।
अलाउद्दीन की मृत्यु के बाद काफूर ने शहाबुद्दीन को सुल्तान बनाकर सारा अधिकार अपने हाथों में सुरक्षित कर लिया था। लगभग पैंतीस दिनों के सत्ता उपभोग के बाद काफूर की हत्या अलाउद्दीन के तीसरे पुत्र मुबारक खिलजी ने करवा दी। काफूर की हत्या के बाद वह स्वयं सुल्तान का संरक्षक बन गया और कालांतर में उसने शहाबुद्दीन को अंधा करवाकर कैद करवा दिया। फिर इस तरह से शासन आता है कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी का, जो कि शासन करता है 1316 से 1320 तक, लगभग चार साल। खिलजी वंश के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का तृतीय पुत्र था ये, और अलाउद्दीन के प्रभावशाली व्यक्तियों में से एक मलिक काफूर इसका संरक्षक था। कुछ समय बाद मलिक काफूर स्वयं सुल्तान बनने का सपना देखने लगा। उसने षड्यंत्रकार मुबारक खिलजी की हत्या करने की योजना बनाई, किंतु मलिक काफूर के षड्यंत्रों से बच निकलने के बाद मुबारक खिलजी ने चार वर्षों तक सफलतापूर्वक राज्य किया और इसके शासनकाल में राज्य में प्राय शांति व्याप्त रही। देवगिरी तथा गुजरात की विजय से मुबारक खिलजी का दिमाग फिर गया और वह भोग विलास में लिप्त होने लगा। यानी वो ओवर कॉन्फिडेंस में आ गया जब उसने देवगिरी और गुजरात पर विजय कर ली और वह भोग विलास में लिप्त हो गया। वह नग्न स्त्री पुरुषों की संगत को पसंद करता था। उसने प्रधानमंत्री, उसके प्रधानमंत्री खुसरो खां ने तेरह सौ बीस में उसकी हत्या करवा दी। राजगद्दी की प्राप्ति। अलाउद्दीन खिलजी के सफल शासन और उसकी मृत्यु के बाद उसके प्रभावशाली सेनानायक मलिक काफूर ने दुर्विसंधि कर गलत तरीके से अलाउद्दीन के कनिष्ठ पुत्र मुबारक खिलजी को सिंहासन पर बैठाया और स्वयं उसका संरक्षक बन गया था। इसके कुछ ही दिनों बाद स्वयं सुल्तान बनने की इच्छा से उसने अलाउद्दीन खिलजी के सभी पुत्रों को बंदी करवाकर उन्हें अंधा करना आरंभ कर दिया। मुबारक खिलजी किसी तरह बंदी गृह से भाग निकला और जब मलिक काफूर की हत्या उसके शत्रुओं ने कर दी, तब मुबारक खिलजी ने मुबारक खिलजी फिर से वापस आता है और अपने छोटे भाई का संरक्षक बन जाता है। बाद में स्वयं उसने अपने छोटे भाई को अंधा कर दिया और कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी के नाम से सुल्तान बना। उसने अपने को इस्लाम धर्म का सर्वोच्च धर्माधिकारी घोषित किया और अल वासिक बिल्लाह की उपाधि धारण की। देवगिरी और गुजरात की विजय। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने लगभग चार वर्षों तक शासन किया। उसके शासनकाल में गुजरात और देवगिरी के अतिरिक्त सारे देश में शांति व्याप्त रही। गुजरात में वहाँ के सूबेदार जर जफर खां ने, जो मुबारक खिलजी का ससुर था ससुर था, उसने विद्रोह किया।
उसने उसका बलपूर्वक दमन किया। इसी प्रकार देवगिरी के शासक हरगोपाल देव ने भी विद्रोह किया। उसका विद्रोह कुछ जोरदार था, अतः मुबारक खिलजी ने उसका विरुद्ध एक विशाल सेना का नेतृत्व स्वयं किया। हरगोपाल देव ने भागने की चेष्टा की, लेकिन वह पकड़ा गया और उसकी हत्या कर दी गई। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने देवगिरी में एक विशाल मस्जिद बनवाई और दिल्ली लौट आया। सुरा सुंदरी प्रेम, तो इन विजयों के कारण ही मुबारक खिलजी का दिमाग फिर गया और वह अपना सारा समय सुरा और सुंदरियों में बिताने लगा। उनकी इन विजयों के अतिरिक्त अन्य किसी भी विजय का वर्णन नहीं मिलता है। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी को नग्न स्त्री पुरुषों की संगत पसंद थी। अपनी इन्हीं संगत के कारण कभी कभी वह राज्य दरबार में स्त्री का वस्त्र पहनकर आ जाया करता था। जियाउद्दीन बरनी के अनुसार मुबारक खिलजी कभी कभी नग्न होकर दरबारियों के बीच दौड़ा करता था। उसके द्वारा किए गए सुधार कार्य। शासन के प्रारंभिक काल में कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने कुछ लोकप्रिय कार्य भी किए। उसने राजनीतिक बंदियों को रिहा कर दिया और अपने सैनिकों को छः माह का अग्रिम वेतन देना आरंभ कर दिया। विद्वानों एवं महत्वपूर्ण व्यक्तियों की छीनी गई सभी जागीरें उन्हें वापस कर दी गईं। अलाउद्दीन खिलजी की कठोर दंड व्यवस्था और बाजार नियंत्रण प्रणाली आदि को भी समाप्त कर दिया गया और जो कठोर कानून बनाए गए थे उन्हें समाप्त करवा दिया गया। इससे जनता को अपार हर्ष और संतोष हुआ। उपाधियाँ। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने अल इमाम, उल इमाम और एवं खिलाफत उल्लाह की उपाधि उपाधियाँ धारण की थी। उसने खिलाफत के प्रति भक्ति को हटाकर अपने को इस्लाम धर्म का सर्वोच्च प्रधान और स्वर्ण तथा पृथ्वी के अधिपति का खलीफा घोषित किया। हत्या। मुबारक खिलजी अपना सारा समय सुरा और सुंदरियों में व्यतीत करने लगा था। उसने अपना सारा राजकीय राजकार्य खुसरो खां को प्रधानमंत्री बनाकर उसके ऊपर छोड़ दिया था। खुसरो खां एक निम्न वर्ग का गुजराती था जिसने अपना धर्म परिवर्तन करा लिया था। वह बड़ा महत्वाकांक्षी व्यक्ति था और स्वयं ही कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी को हटाकर सुल्तान बनना चाहता था। अतः उसने एक <clears throat> उसके एक साथी नसरुद्दीन खुसवर शाह ने खुसरव शाह ने 15 अप्रैल 1320 में छुरा भोंककर मुबारक खिलजी की हत्या करवा दी। तो दोस्तों, इस तरह से दिल्ली पर खिलजी वंश के शासन का अंत हो जाता है सन 1320 में और इसके बाद आता है तुगलक वंश, जिसकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। दोस्तों, हमारा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ ही हमारा चैनल Study Home अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।